मूवी की स्टार्टिंग होती है एक कपल को दिखाते हुए जिसके अंदर लड़की का नाम Gloria होता है। काफ़ी समय से उसके पास कोई जॉब नहीं थी, उसी के कारण वो बहुत दुखी रहती थी, जिसके कारण वो अपने खास दोस्त से भी बहुत अजीब बर्ताव रखती थी और उस वजह से उसका दोस्त भी काफ़ी परेशान रहता था। वो कहता था कि Gloria, अगर तुम ऐसे ही बर्ताव करती रही तो वो दिन दूर नहीं होगा जब हम अलग हो जाएंगे। और एक दिन यही हुआ और वो लड़का Gloria से कहता है कि ऐसा करो, तुम अपने घर लौट जाओ, मैं तुमसे अब कोई रिश्ता नहीं रखना चाहता। Gloria के साथ एक खास दिक्कत थी, वो बहुत ज़्यादा शराब पीती थी और हर समय अपना सर खुजाती रहती थी और इस चीज़ का उसे भी नहीं पता रहता था कि वो सर कब खुजा रही है। और उसके बाद वो अपने होम टाउन आ जाती है। वहाँ पर उसको अपना बचपन का दोस्त मिलता है जिसका नाम Oscar होता है। वो उसे कहता है कि यहाँ पास में ही मेरा बार है, तुम चाहो तो मेरे साथ रह सकती हो। अब Gloria तो पहले से ही ड्रिंक के मामले में काफ़ी ज़्यादा पड़ चुकी थी। अब वो अपना सब समय उस बार में ड्रिंक करते गुजारती है और वहाँ ही Oscar के दोस्त के साथ उसकी दोस्ती हो जाती है। सब एक साथ ही बैठ के बातें कर रहे होते हैं और पूरी रात गुजारते हैं। फिर एकदम से उसके पुराने दोस्त का कॉल आता है और वो बताता है कि कोरिया में किसी जाइंट ने अटैक कर दिया है, उसने पूरे कोरिया को तबाह कर दिया है। वो एक भयानक monster है जो स्पेशली कोरिया का एक शहर है सियोल, उस पर ही अटैक कर रहा है और उसने वहाँ सब कुछ तबाह कर दिया, कुछ नहीं छोड़ा। इस बात से Gloria बहुत दुखी हो जाती है कि ना जाने ये जीव कहाँ से आ गया है, अभी ये अकेला सियोल को तबाह कर रहा है, ना जाने ये पूरी दुनिया कभी तबाह कर दे। खैर, उसके बाद वो उस बात को अलग रख ज़्यादा ध्यान नहीं देती और उसका रोज़मर्रा की ज़िंदगी की तरह अपना रात को क्लब जाना और सुबह सुबह घर आ जाती थी। फिर एक दिन अचानक से ही Oscar Gloria के घर पहुंचता है और उसे कहता है कि तुम जॉब की तलाश में थी ना, तो तुम आके मेरे बार में जॉब कर लो। और Gloria राज़ी हो जाती है और Oscar खुशी से उसे एक टीवी गिफ्ट कर देता है। अब Gloria उस टीवी को ऑन करती है और उस पर भी वही monster की खतरनाक तरह से नष्ट करते हुए फुटेज दिखाई जाती है। अब Gloria उसे देखकर फिर परेशान हो जाती है और एकदम से Gloria उसमें कुछ हरकत नोटिस करती है, जैसे कि वहाँ monster भी एकदम Gloria की तरह ही सर खुजाया करता था और जिस तरह वो सामान उठा के लाई थी उसी तरह वो भी चीज़ें उठाकर ले जा रहा था। Gloria ये देखकर काफ़ी परेशान हो जाती है और कुछ दिन वो बीमार पड़ जाती है, जिस कारण कुछ समय वो अपने घर में ही रेस्ट करती है। और दूसरी तरफ हम ये भी देखते हैं कि सियोल में वो monster भी गायब है और वो पिछले दो तीन दिनों से किसी पे हमला नहीं कर रहा था। जब Gloria ये देखती है तो उसे ये चीज़ें काफ़ी अजीब दिखती है और वो बाहर कहीं जाके playground में बैठ जाती है और वो ये देखती है कि वो monster कोई मूवमेंट नहीं कर रहा, मतलब चुपचाप बैठ गया है। ये देख के वो हैरान हो जाती है और वो सोचती है कहीं मैं इस monster को तो कंट्रोल नहीं कर रही, क्योंकि जो मैं चीज़ें करती हूँ वही सब ये monster करता है। और एक ही समय है जिसमें monster निकलता है और वो यही समय है जिस पे Gloria निकलती है, मतलब सुबह के आठ बजे। तो उसे लगता है कि ये playground उस शहर की किसी जगह से संबंध में है। तो वो इस बातों को सोच के काफ़ी अपसेट हो रही थी और फिर वो अपने दोस्त Oscar से जाके सब चीज़ें बोल देती है जो उसे लग रहा है। फिर Oscar कहता है कि तुम्हारा वहम हो सकता है, तुम एक monster को कहाँ से कंट्रोल कर सकती हो। फिर वो बोलता है ये तुम्हारा वहम है, होश में आ जाओ। और फिर Gloria कहती है ठीक है, तुम्हें मेरी बातों पे यकीन नहीं हो रहा तो तुम मेरे साथ आओ। Gloria उसको और उसके साथियों को उस पार्क में लाती है और कहती है लाइव न्यूज़ खोलो जिसमें वो जाइंट दिखाया जा रहा है। और उसके दोस्त वही करने लगते हैं और Gloria सामने जाके डांस करने लगती है और वो अनएक्सपेक्टेडली वो जाइंट भी सेम डांस करने लगता है और Gloria जो सोच रही थी वो सच निकला। अब आर्मी के हेलीकॉप्टर्स उस पर अटैक कर रहे होते हैं तो यहाँ Gloria को भी दर्द हो रहा होता है और Gloria ज़ोर ज़ोर से अपने हाथों को मूव करने लगती है, ये सोच के कि एक मजाक ही हो, एक कोइंसिडेंस हो, पर वो monster भी इसी तरह से अपना हाथ मूव करता है जिससे वो आर्मी के helicopter डिस्ट्रॉय हो जाते हैं और वो ज़मीन पर गिर जाती है। फिर उसके सारे दोस्त उसे घर लाते हैं और जब अगली सुबह उठ के वो न्यूज़ देखती है तो उसे पता चलता है कि वो भी कल बिल्डिंग से गिर गया था, जिससे काफ़ी नुकसान हो गया। उसे देख के Gloria परेशान हो जाती है और कहती है हो ना हो इसे मैं ही कंट्रोल कर रही हूँ। और Oscar आ जाता है, वो कहता है ज़्यादा परेशान नहीं हो, ये कोइंसिडेंस हो सकता है। अब एक रोबोट भी आ जाता है तो Oscar कहता है कि अब ये तो नहीं कि इसे भी तुम चला रही हो, दुनिया में ऐसे कई कारनामे होते हैं। और कुछ टाइम बदलते ऐसा लगता है कि Oscar रोबोट को कंट्रोल कर रहा है। अब Oscar और Gloria मिलके डिस्कस कर रहे होते हैं कि आखिर ये दिक्कत क्या है, जब उसे पता चलता है कि आज से 25 साल पहले कोरिया में ये monster दिखाई दिया था और जो भी हो अब मैं ज़्यादा नुकसान नहीं करूँगी, अब मैं सबसे माफ़ी मांग लूँगी और ज़्यादा ड्रिंक भी नहीं करूँगी, जिससे मैं अपने होश में रहूँ और मुझे पता चलता रहे कि क्या हो रहा है। अब Gloria कहती है कि वो monster तो कोरिया में है और उनके लोगों को कोरिया ही समझ आएगी। फिर वो एक ट्रांसलेटर के पास जाती है और उसे एक नोट लिखवाती है और अगली सुबह उसका प्लान सक्सेस होने ही वाला होता है। वो फिर उसी playground में आ जाती है और सब लोगों को हाथ के इशारे से पीछे होने बोलती है। फिर वो आहिस्ता आहिस्ता ज़मीन पे बैठ जाती है और कोरियन लैंग्वेज में ज़मीन पे वो नोट लिख देती है। अब न्यूज़ में भी आ जाता है कि अब monster कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगा, उसने सबसे माफ़ी मांग ली है। और फिर लोग रिलैक्स हो जाते हैं और कहते हैं अच्छा है अब monster को अक्कल आ गई। और Oscar का दोस्त उसे कहता है कि मुबारक हो, जो तुम चाहती थी वो हो गया। अगली सुबह जब Gloria उठती है तो उसे न्यूज़ में आता है कि monster अब कोरिया को तबाह कर रहा है और धीरे धीरे पूरे शहर को भी कर देगा। तो Gloria समझ जाती है Oscar ही उस playground में होगा। वो जल्दी से वहाँ पहुँच जाती है और Oscar को मना करती है। Oscar कहता है कि अरे यार मैं तो सिर्फ मजाक कर रहा था, अब तुमने इतने लोगों की जान ली, मैं तो पहले से तबाह जगह को नष्ट कर रहा हूँ, उसमें भी तुम्हें दिक्कत है। उस बात से Gloria गुस्सा होके उसे थप्पड़ मार देती है और Oscar चुपचाप चला जाता है। और ये सब टीवी में भी दिखाया जाता है कि उस monster ने रोबोट को थप्पड़ मार के जाने को कहा और वो चला गया और Oscar को भी बदला लेना होता है। फिर वो एक दिन ड्रिंक कर रहा होता है और Gloria को भी ड्रिंक करने को कहता है, जिससे Gloria भी पी के playground में कोई मसला खड़ा कर दे। पर अब Gloria कुछ नहीं करती और Oscar playground में जाके कुछ ना कुछ हरकत करने लगता है। अब Gloria तुरंत playground पहुंचती है और Oscar से कहती है ऐसा ना करो, पर Oscar उसे कहता है कि मैं तुमसे बदला लेने आया हूँ, लोग मारे मुझे उससे कोई मतलब नहीं। और उन दोनों में लड़ाई हो जाती है और Oscar Gloria को बहुत मारता है और ज़मीन पर गिरा देता है, उसके बाल खींचता है और उसे ये भी शर्म नहीं आती कि वो एक लड़की है। और लाइव ये दिखाया जाता है कि रोबोट monster को मार रहा है और Gloria Oscar को बोलती है Oscar बस अब मैं तुम्हारे बार में नहीं आऊँगी और ना काम करूँगी। और Oscar कहता है कि ये तुम्हारे हाथ में है, तुम ऐसा करोगी तो मैं रोज़ यहाँ आऊँगा और इतनी तबाही मचाऊँगा कि तुम याद रखोगी और इस पर तुम्हारा कसूर होगा। और वो Gloria को ब्लैकमेल कर रहा होता है। अब Gloria Oscar से कहती है कि तुम मेरे दोस्त हुआ करते थे, हम साथ पढ़ते थे, तुम ऐसा क्यों कर रहे हो? तो Oscar कहता है कि तुमने मेरे साथ क्या किया, तुम बाहर पढ़ने चली गई, मैं यहाँ ही मेरे फादर का छोटा सा बार संभालता रह गया, क्या मेरा मन नहीं होता? तो वो बोली कि इसमें मेरी क्या गलती और उन मासूम लोगों की जिन्हें तुम तकलीफ दे रहे हो। जब Gloria के पुराने दोस्त को पता चला, उसने Gloria को कॉल किया कि Gloria मुझे माफ़ कर दो, मैंने तुम्हें हर्ट किया, तुम यहाँ वापस आ जाओ, मैं तुम्हें लेने आ रहा हूँ। और Gloria भी इस बात से खुश थी, पर यह बात Oscar को चुभने लगती है और वो Gloria से कहता है कि Gloria अगर तुम यहाँ से गई तो तुम सोच भी नहीं सकती मैं यहाँ क्या करूँगा। और वो Gloria को ब्लैकमेल करने लगता है। तो Gloria परेशान हो जाती है और घर चली जाती है। अब Oscar वहाँ भी पहुँच जाता है और कहता है कि मैं भी देखता हूँ तुम यहाँ से कैसे जाती हो। तो Gloria को भी कुछ समझ नहीं आता और वो अपना सर खुजाने लगती है और यहाँ पर उसे सब कुछ याद आने लगता है। 25 साल पहले की बात है कि वो और उसका दोस्त साथ में स्कूल जाया करते थे और दोनों प्रोजेक्ट तैयार करके ले जाते थे, पर Gloria का ज़्यादा अच्छा होता था, पर वो तेज़ हवा में उड़ जाता है। तभी Oscar उसे लेने जाता है, पर ये देख के कि वो ज़्यादा सुंदर है वो उसे तोड़ देता है। Gloria भी सब देखती है और उसे बहुत बुरा लगता है और वो ऊपर देख के कहती है कि मुझे बदला लेना है, पर उसको क्या पता था कि उसकी बात इतनी जल्दी सुन ली जाएगी। उस पर तेज बिजली आती है और सीधा Gloria के सर पर लगती है और वो सर खुजाने लगती है। तभी सर से खून आने लगता है और दूसरी तरफ जिस जगह का उसने प्रोजेक्ट बनाया था उस जगह में भी एक पोर्टल ओपन हो जाता है और Gloria के सोल से लिंक्ड एक monster वहाँ अवेयर हो जाता है और ऐसे ही Oscar पर भी बिजली गिरती है और वो रोबोट से लिंक हो जाता है। अब इन दोनों में एक असल की जंग है, मतलब Oscar Gloria से जेलस होता है और ये बात जब Gloria उसे कहती है उसे उस बात का भी बुरा लग जाता है और वो उस पर अटैक करने लगता है। और Gloria समझ जाती है कि वो उससे ज़्यादा पावरफुल है तो वो उसे मार के घर से बाहर भगा देती है और उसे कहती है जो मर्जी करो, क्योंकि उसके मन में एक प्लान था और अब वो जा रही थी कोरिया। जब Oscar को पता चलता है वो कोरिया जा चुकी है, वो playground में जाता है और दूसरी तरफ वो रोबोट कोरिया में भी अपीयर हो जाता है, जिससे देख के लोग काफ़ी डरने लगते हैं। पर इससे पहले वो रोबोट किसी को मारता, Gloria कोरिया के उसी जगह पर आ चुकी थी और ये सब रिवर्स हो गया।
यही कोरिया में monster अपीयर होता तो वो Gloria की दूसरी जगह जाने से आता था और इसी तरह Gloria यहाँ आती तो दूसरी जगह उसका monster डेफिनेटली आता, क्योंकि ये पोर्टल्स ही कुछ ऐसे थे। जब Oscar monster को उसके सामने देखता है तो वो डर ही जाता है और भागने लगता है। और Gloria वहाँ ऐसे कुछ एक्शंस करती है जैसे वो ज़मीन पर बैठती है और उसने Oscar को पकड़ लिया है और वहाँ उसका monster Oscar को हवा में उठा लेता है और यहाँ रोबोट भी हवा में होता है और Gloria उसे उठाकर बहुत दूर फेंक देती है, जिससे वो हमेशा हमेशा के लिए गायब हो जाता है। और अब Gloria भी वहाँ से चली जाती है, सब खुश हो जाते हैं और यहाँ पर मूवी का एंड हो जाता है।